हेलो दोस्तों वेलकम बैक ट्यूर यूट्यूब चैनल नौलेज रडार तो दोस्तों मैं हूँ वेक्षीन और स्वागा थे आपका हमारे यूट्यूब चैनल नौलेज रडार में दोस्तों जैसा कि आप थर्मनेल में देख चुके हैं आज का जो इसकोलर्शिफ बिल्कूल वैसा ही है और एक नया इसकोलर्शिफ है तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर फरस्ट टाइम आ रहे हैं फरस्ट आम इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को जाईए कर दीजे ताकि ऐसे वीडियो सब तक आप तक सबसे पहले पहुँच सके और आप इसका लुप्त उठा सके तो दोस्तों बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप देखी चुके हैं थामनेल में रॉल्स रॉइस उन्नती स्कॉलर्शिफ और वीमे 31 मार्च 2020 इसका अंतिमति थी है फ़र्म भढने का eligibility मतलब इसके लिए आप योगे है या नहीं यह जान लेते हैं so यह open for girls students only जो भी girls students है उनके लिए है यह applicants must be studying in first, second, third year of engineering degree मतलब जो भी girls है जो study कर रही है engineering degree के या तो वो first year में है, second year में है या third year में है तो ही इसको वो apply कर सकती है जैसे कौन-कौन से field हो सकते हैं फिल हो सकते हैं आपके aerospace में है वो गर aerospace, marine engineering, electronics, computers, etc मतलब इन जो field में वो आप engineering degree कर रही है वो apply कर सकती है किसी भी recognized AICT से recognized institution से कर रही है तो apply कर सकती है applicants must have score more than 60% marks in class 10 and 12 board मतलब कि 10th or 12th में आपका 60% से ज्यादर marks होना चाहिए class 10th or 12th के board exam में अब जानते हैं scholarship amount के बारे में so basically जो scholarship amount होगा आपका ये होगा 35,000 का scholarship आपको मिलेगा अगर आपका इसमें selection होता है selection process के हम बात करें तो सबसे पहरे जो आप application साफ इसको फिल अप करेंगे उसका एक screening होगा जो कि merit or financial need के बेस पे जो आप application उसमें स्क्रीनिंग करके आपका form selection होगा उसके बाद telephonic interview होगा मतलब कि आपको एक call आएगा call के थूरू आपसे कुछ question सवाल जवाब पुछे जाएंगे for further short listing candidates मतलब telephonic interview के बाद आपका short listing मतलब का selection होगा face to face interview भी हो सकता है for final selection के लिए if required अगर जोड़ पढ़े तो face to face interview भी आपका लिया जा सकता है लेकिने जोड़ी नहीं है कि हो भी सकता है documents क्या क्या लगेंगा form को fill up करते समय documents आपको कुछ इस तरह से लगेंगे photo identity proof address proof मतलब कहां रहते हैं उसका address class 10 और class 12 mark sheet self attested copy होना चाहिए class 10 और 12 का आपको mark sheet लएगा self attested अब हम जानते हैं और details में दोस्तो proof of admission college ID card admission fee receipt मतलब कि आप किस college में है उसका proof यह आपका college ID card भी हो सकता है यह admission fee receipt भी हो सकता है current academic year fee receipt मतलब आप यह किस year में है उसका fee receipt आपको यह लग सकता है bank account details क्योंकि scholarship आपको आएगा bank account details भी आपको देना पड़ेगा first of scholarship applicant cancelled check और passbook copy जो भी वहाँ पर यह आपको देना पड़ेगा तो दोस्तों यह थे सारे details scholarship से related फिर से बता दूं यह scholarship basically girls students के लिए है जो first year, second year, third year में है जो कि electronics, marine, space engineering या computer science और इन सबसे कर रही है वो इसको यह इसको apply कर सकती है इसका जो link है और description में दे दूंगा वहाँ जाके आप apply कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो comment box में हमें comment करके जरूर बताइएगा और जितना हो सके जितने भी आपके girls friends हैं जितने दोस्त हैं कर दोस्ते है स्थते हैं कर दोस्ते हैं कर सक्क्राइबSoft कर दोस्ते हैं कर आपके ऑ année